Kargawal misty online portal पे आप लोगों का स्वागत है। तो अब जो अपन डिस्कस करेंगे वो करेंगे नौ बजे की, जो 25 जुलाई 2019 को रिलीज हुई है। ये इन्फॉर्मेशन जो है वो डिफरेंट मीडियम से मैंने ली है, पेपर कटिंग से मैंने ली है। हालांकि मैंने कुछ समय पहले जो RPSC के प्रेस नोट भी रिलीज हुए थे नाइट को, तो उनको मैंने डिस्कस किया था। तो उन्हीं से संबंधित ये जो न्यूज़पेपर में जो छपी है इन्फॉर्मेशन, तो उसको अपन डिस्कस करते हैं। ये जो इन्फॉर्मेशन है वो मैंने ऑथेंटिकेट न्यूज़पेपर से मैंने ली है, तो पेपर कटिंग तो आप लोगों के सामने मैं डिस्कस कर देता हूँ। तो चलिए अपन बात करते हैं पहले डिस्कस की। देखिए पहले डिस्कस की अगर बात करें तो ये प्राध्यापक गृह विज्ञान की आरक्षित सूची जारी कर दी गई है RPSC के द्वारा। RPSC ने प्राध्यापक स्कूल शिक्षा माध्यमिक शिक्षा विभाग के प्रतियोगी परीक्षा 2015 विषय गृह विज्ञान की आरक्षित सूची जारी कर दी। वेबसाइट पर रोल नंबर और कट ऑफ मार्क्स देख सकेंगे। सचिव के के शर्मा ने बताया, गृह विज्ञान छात्र संस्थाएं के 22 जून को परिणाम के अनुसार वर्गवार पदों के 50% के लिए सूची जारी की गई है। नेक्स्ट अपन बात करें तो अपने पास में वरिष्ठ अध्यापक दो की ग्रेड टू की अगर बात करें कि प्रोविजनल लिस्ट भी जारी कर दी गई है RPSC के द्वारा। 2018 के तर्ज पर वरिष्ठ अध्यापक ग्रेड सेकंड प्रतियोगी परीक्षा 2018 में भी प्रोविजनल लिस्ट जारी कर सकता है। प्रोविजनल लिस्ट में शामिल अभ्यर्थी की काउंसलिंग प्रक्रिया के बाद मेरिट जारी करने की कवायद हो सकती है। आयोग इस परीक्षा के परिणाम की तैयारी में जुट गया है, यानी आयोग इस परीक्षा के परिणाम को घोषित करने के लिए जोर शोर से इसमें जुट गया है, ऐसा के के शर्मा जो अपने सेक्रेटरी हैं RPSC उनके द्वारा ये कहा गया है। नेक्स्ट अपन बात करें कनिष्ठ वैज्ञानिक सहायक के लिए आवेदन कल से। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड में एमबीसी और ईडब्ल्यूसी आरक्षण लागू होने के बाद बुधवार को पहली संशोधित विज्ञप्ति जारी कर दी गई है। हालांकि ये विज्ञप्ति अपन ने नाइट को डिस्कस किया था, उसके अंदर भी जो इससे पहले जो वीडियो बनाया मैंने उसके अंदर भी मैंने अधीनस्थ बोर्ड के जो प्रेस नोट रिलीज हुए वहाँ पे मैंने डिस्कस किया था, लेकिन अभी जो न्यूज़पेपर में आया तो उसको अपन डिस्कस कर देते हैं। यह संशोधित विज्ञप्ति जो है विधि विज्ञान प्रयोगशाला विभाग के कनिष्ठ वैज्ञानिक सहायक भर्ती के लिए जारी की गई है। इस भर्ती में पाँच फीसदी एम बी सी और दस फीसदी ई डब्ल्यू सी को आरक्षण लागू करने का सरकार के निर्देशों का पालन करते हुए अब फिर से आवेदन मांगे गए हैं। पात्र अभ्यर्थी 26 जुलाई से 24 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती की प्रक्रिया जनवरी 2019 में शुरू हुई थी। यह भर्ती 28 पदों के लिए हो रही है। बोर्ड के अध्यक्ष बी एल जटावत का कहना है कि पहले आवेदन कर चुके अभ्यर्थी को अब फिर से आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे अभ्यर्थी अपनी श्रेणी में संशोधित कर सकते हैं। इसके लिए ऑनलाइन आवेदन में संशोधन करने की सुविधा दी गई जाए दी जाएगी। पूर्व में लिए गए आवेदनों के समय कोई भी अपात्र था और अब पात्र हो गया है तो वह भी इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। यानी ये अपने सेक्रेटरी जो बी एल जटावत जी हैं अधीनस्थ बोर्ड के, उनके द्वारा ये पब्लिश किया गया है। और जो कनिष्ठ वैज्ञानिक सहायक जो है उसकी भर्ती पहले आ चुकी थी, परंतु ईडब्ल्यूसी और एमबीसी का रिजर्वेशन के कारण ये स्थगित कर दी गई है। अब वापस से इसका वर्गीकरण करके वापस से ऑनलाइन आवेदन आयोग के द्वारा मांग लिए गए हैं। तो जल्दी इसकी प्रक्रिया वेबसाइट्स पे ये नोटिस भी आ चुका है। जो इसकी जो ऑनलाइन है प्रोसेस वो 26 जुलाई से स्टार्ट हो जाएगी और 24 जुलाई 24 अगस्त तक आप इसको फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। यानी आज 25 तारीख है और कल जो 26 तारीख है, कल से इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन आवेदन आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं तो पीटीटी की बात करते हैं। तो पीटीटी की बात करें तो पीटीटी की साइट हैंग होने से नहीं जमा हुई बीएड फीस, यानी पीटीटी के लिए जो अभी काउंसलिंग चल रही है तो उसके लिए जो फीस डिपॉजिट करनी थी बैंकों में, तो उसके लिए जो सर्वर डाउन होने के कारण, टेक्निकल प्रॉब्लम होने के कारण स्टूडेंटों की फ़ीस जो है वो जमा नहीं हो चुकी। तो इसके कारण ये खामी बताई गई है। तो साइट हैंग होने से बीएड छात्र परेशान रहे, इस कारण कॉलेज अलॉटमेंट लेटर का प्रिंट भी नहीं निकल पाया। विद्यार्थियों ने बताया कि डूंगर कॉलेज ने इस परीक्षा के लिए व्यवस्था पे सही नहीं की। पहले तो बिना कॉलेज का नाम बताए ही बाईस हज़ार रुपये फीस मांग ली। विरोध के बाद जब आवंटित कॉलेज का नाम बताया गया तो अब फीस के लिए चालान नहीं निकल पा रहा है। पीटीटी के विद्यार्थियों की मदद के लिए जारी हेल्पलाइन नंबर भी काम नहीं कर रहे हैं। कॉलेज ने अन, इसके अन्य इसके एक लैंडलाइन नंबर और दो मोबाइल नंबर जारी कर रखे हैं, लेकिन इन नंबरों पर कोई फ़ोन नहीं उठाता। इनमें से एक नंबर तो स्विच ऑफ हो रहा है। शिकायत के बाद भी कॉलेज प्रबंधन इन हेल्पलाइन नंबरों पर ठीक से व्यवस्था नहीं कर पा रहे हैं। ये जो पीटीटी की जब भी काउंसलिंग चली है उसके बारे में डिस्कस थी। नेक्स्ट अपन बात करते हैं तो नेक्स्ट बात है अपने पास में पीएचडी की चार सौ निन्यानवे सीटों के लिए होगा एमपेट, सात विभागों में एक भी सीट नहीं। देखिए एमपेट में नेगेटिव मार्किंग नहीं नहीं है। पहले पेपर में चालीस प्रतिशत लाना आपको ज़रूरी है। यानी जो विद्यार्थी पीएचडी करना चाहता है, जो अभी फ़िलहाल चार सौ निन्यानवे जो सीटें हैं उनके लिए अगर आपको पीएचडी करनी है तो आपको एमपेट नाम करके कंपटीशन देना पड़ेगा। उसमें आपको फोर्टी परसेंट मिनिमम मार्क्स वहाँ पे आपको गेट करना पड़ेगा, यानी लाना पड़ेगा। दो साल बाद राजस्थान यूनिवर्सिटी में पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट एमपेट का नोटिफिकेशन जारी होने से छात्र छात्राओं को राहत मिली। पीएचडी में चार सौ निन्यानवे और एमफिल में दो सौ छियासी सीटें हैं, लेकिन सात विभाग ऐसे रह गए जहां पीएचडी की एक भी सीट नहीं है। History, political science, geography, MBST, public administration, education and statistics शामिल हैं। अब इन विषयों के छात्र छात्राओं को दूसरी यूनिवर्सिटी का रुख करना पड़ पड़ सकता है। तो यानी इसमें इन फील्ड्स में ये पीएचडी प्रोवाइड नहीं करेगा, तो इन स्टूडेंट को अनदर यूनिवर्सिटी से पीएचडी या फिर एमफिल यहाँ पे आवेदन करना पड़ेगा। तो ये इसमें पीएचडी से संबंधित अपने पास में इन्फॉर्मेशन दी। और अगर बात करें पीएचडी के लिए इकतालीस विषय केमिस्ट्री से सबसे ज़्यादा सीट, यानी केमिस्ट्री में सबसे ज़्यादा पीएचडी कर रहे हैं लोग। और टोटल अगर बात करें तो इकतालीस यहाँ विषय रखे गए हैं आरयू के द्वारा और इसके लिए एम पेट नाम करके एक कंपटीशन लिया जाएगा आरयू के द्वारा और वहाँ पे आपको 40 परसेंट मिनिमम मार्क्स गेट करना पड़ेगा। तो ये थी अपने पास में इंफॉर्मेशन जो आज अपने पेपर कटिंग में आई थी। हालांकि अपने इससे पहले जो लास्ट वीडियो अपने रिलीज़ किया था वहाँ पे कुछ प्रेस नोट मैंने जो RPSC तथा अधीनस्थ बोर्ड के जो रिलीज़ हुए थे वो मैंने वहाँ पे डिस्कस किए थे। तो अब जो अपने पास में जो पेपर कटिंग आई है, पेपर में जो इन्फॉर्मेशन आई है उसको मैंने वीडियो के माध्यम से डिस्कस किया। तो आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसको सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, धन्यवाद।